नमस्कार, वक्त तो चला है रेवाड़ी की सुबह की बड़ी खबरों का। तो आपको बता दें कि एक व्यक्ति को 20 साल की सज़ा और बीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया है। देखिए, नाबालिग से दुष्कर्म करने के आरोपी को फास्ट ट्रैक कोर्ट ने सुनाई बीस साल की सज़ा। फास्ट ट्रैक कोर्ट की अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश को ने शुक्रवार को नाबालिग से दुष्कर्म के आरोपी को पोक्सो एक्ट में बीस साल की सज़ा सुनाई है। अदालत ने आरोपी पर बीस हज़ार रुपये का जुर्माना भी लगाया है, जिसके नहीं चुकाने पर अधिक कारावास भुगतना होगा। घटनाक्रम के अनुसार सदर थाना क्षेत्र के एक गांव में आयोजित शादी कार्यक्रम में भाग लेने आए एक युवक ने अगले दिन पीड़िता के साथ घर में घुसकर उसके साथ गलत हरकत की है। तब उन्होंने शिकायत दी थी। अब पुलिस ने रिपोर्ट लिखकर जांच शुरू कर दी थी। अब उनको बीस साल की सज़ा हो गई है। वहीं दूसरी तरफ गद में नाबालिग से अश्लील हरकत, आरोपी गिरफ्तार। मॉडल टाउन थाना क्षेत्र के एक कॉलोनी निवासी नाबालिग से पड़ोस में रहने वाले युवक ने घर में घुसकर अश्लील हरकत की। घटना के समय बच्चे के माता पिता बाजार में खरीदारी के लिए गए हुए थे। जब माता पिता वापस आए तो आरोपी उनके घर से निकलकर भागा, जिसके बाद उसे पकड़ने का प्रयास भी किया गया, लेकिन आरोपी फरार हो गया है। अब पुलिस ने रिपोर्ट लिख ली है और जांच शुरू कर दी है। आगे खबर कर की बात करेंगे तो अवैध कॉलोनियों पर चला शिकंजा। देखिए, जिला नगर योजनाकार विभाग की तरफ से लगातार कार्रवाई के बावजूद भी जिले में अवैध कॉलोनियों की संख्या बढ़ती जा रही है। शुक्रवार को डीटीपी विभाग की तरफ से शहर के दिल्ली रोड पर तीन एकड़ और रामगढ़ रोड पर बुढ़ाने के निकट दो एकड़ में विकसित की गई कॉलोनियों को जेसीबी की मदद से ध्वस्त कर दिया गया है। विभाग की इस कार्रवाई से अवैध कॉलोनियों में हड़कंप मच गया। प्रशासन की तरफ से भारी पुलिस बल के साथ इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया है। आगे खबर की बात करेंगे तो तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है। तीन दिन में जीरो डिग्री से बढ़कर आठ पॉइंट पाँच डिग्री का न्यूनतम तापमान पहुंच चुका है। सर्दी कम होने लगी है, सर्दी का एहसास भी कम हुआ है, लेकिन फिर भी बारिश की संभावनाएं बताई जा रही है। अपनी सुरक्षा करें, आपकी सावधानी आपकी सुरक्षा। आज की खबरें यहीं तक, फिर मिलेंगे हम इस समय। देखते रहे हिमाचल को देखना।